जैहीन दोस्तो चले मिए दोस बात करते हैं इस एक और कोश्शन के बारे में इस क्या कहा गया है A B C, एक ट्राइंगल दिया हो मुझे यह ट्राइंगल दिया हो मुझे A B C को सब्लीकिर के यह A point दिया हुआ है यह B point दिया हमा है और C point दिया हुआ है AB बराबर दे रखा AC का यानि कि ये वाली side और ये वाली side क्या दे रखिए मुझे equal दे रखिए O is a point on BC BC पर point है जो BO और CO बराबर बराबर करेगा यानि कि ये point जो दे रखा है मुझे O और ये वाली side और ये वाली side बरा रखिए ये isolis triangle है इसको यहाँ पर हम bisect करेंगे तो ये bisect करेंगे तो ये मेरे पास क्या होगा इसकी median भी होगी और इसका ये perpendicular भी होगा next OD is the perpendicular to AB यानि कि यहाँ से एक perpendicular खीचा इस point पर और इस point को दिया D और ये क्या है मेरे पास में given दे रखा है 90 degree D OE is the perpendicular to AC यहाँ से मैं इसको मिलाऊंगा तो ये मेरे पास एक perpendicular बनेगा और ये मेरे पास में E होगा ये 90 degree कैसे है अभी आगे देखेंगे तो 90 degree automatic आपको पता लग जाएगा कि 90 degree कैसे आया यहाँ पर देखिए O is the perpendicular to AC angle BOD BOD O और D ये मुझे 30 degree दे रखा है आपका Then मुझे क्या find करने के लिए बोला इसने angle A O और E ये वाला angle मुझे find करने के लिए बोला है अब देखिए यहाँ पर दरा ये 30 है ये 90 है तो इसका मतलब ये 60 होगा और ये side इसके बराबर दे रखी इसका मतलब ये 60 होगा और ये 60 है ये तो ये मेरे पास 90 होगा ये मेरे पास 30 होगा अगर इस पूरे triangle के अंदर दो angle मेरे 60 60 है तो ये 120 होगा ये already मेरे पास कितना होगा आपका 60 होगा और ये मेरे पास क्या बन कि आप equilateral triangle देगर और इकुम ले ट्रेयेल के अंदर जो मीडियन उती है वो पर्पेंडीगbles की भी बीडिये करती है चलिए तो यह मुझे पता लग गया आपका यह कितनगा पर्केयं करते आप क्षमी सिंटी तो यह मेरे पास नाइंटी मिल्फ 60 डिगरी और ये भी इसका क्या होगा 60 डिगरी और 60 डिगरी प्लस का 30 दे को ये 90 के बराबर हो रहा है यानि कि इसका जो अंसर आएगा वो कितना आएगा आपका 60 डिगरी यानि कि option जो 2 होगा वो इस question का correct होगा I hope आप सभी कोई question जमझ में आया होगा जय हिंद जय भारत